बाइक पर आपने अक्सर लोगों को स्टंट करते देखा होगा। कानपुर के गंगा बैराज में तो ये आम बात है कि कई रईसजादे वहां पर आकर अपनी बाइक का स्टंट करते नजर आते हैं, लेकिन हाल ही में यहाँ ऐसा नज़ारा देखने को मिला जिसने सभी को हैरान कर दिया। गंगा बैराज का ट्रैफिक और वहां से गुजर रही पब्लिक कुछ समय के लिए जैसे थम ही गई, क्योंकि बीच सड़क पर कुछ रईस अपनी Ferrari से स्टंट दिखाने में मशगूल थे। बाउंसर ने ट्रैफिक को पूरी तरीके से रुकवा दिया। आसपास लोगों का हुजूम लग गया और लाल Ferrari से बीच सड़क पर स्टंट दिखाया जाने लगा। इस सब की वजह से वहां पर भारी जाम लग गया और लोगों को तो ये लगा कि किसी फिल्म की शूटिंग चल रही है, लेकिन यहाँ किसी फिल्म की शूटिंग नहीं थी, बल्कि कुछ रईसों का दिखावा चल रहा था। इस दौरान वहां पर बैराज पुलिस भी मौजूद थी, लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कर पाई। कुछ देर तक ये तमाशा चलता रहा। इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जब Viral Video पुलिस के संज्ञान में आया तो एएसपी ने संज्ञान लेने के बाद नवाबगंज थाने की पुलिस ने आनन फानन मुकदमा दर्ज करके कार मालिक शरद खेमका को गिरफ्तार कर लिया। शरद खेमका एक गुटखा कंपनी के मालिक हैं। पुलिस ने Ferrari को भी सीज कर दिया। सीओ अजीत सिंह चौहान ने बताया कि आरोपित युवक ने सड़क पर स्टंटबाजी की और इसी के खिलाफ स्टंटबाजी करते हुए दूसरों की जान खतरे में डालने, मार्ग अवरुद्ध करने और महामारी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने की कार्रवाई की जा रही है। जब आप इस वीडियो को देखेंगे तो पाएंगे कि काले रंग के कपड़े पहने हुए बाउंसर ट्रैफिक को पूरी तरीके से रोक रहे हैं। बीच सड़क में एक लाल कलर की Ferrari खड़ी है जिसके अंदर उसका मालिक बैठा हुआ है। बाउंसर ट्रैफिक को रोक देते हैं, आसपास लोगों का हुजूम लग जाता है। उसके बाद गाड़ी की स्पीड बढ़ाते हुए मालिक अचानक से ही गाड़ी को मोड़ते हुए स्टंट दिखा रहा है। ये सब देखकर आसपास खड़े लोग भी मजे लेते दिखाई दे रहे हैं। कुछ खड़े लोग तो इसका वीडियो भी बना रहे हैं, लेकिन आसपास खड़े हुए लोगों को अपनी जान की परवाह नहीं है और ना ही गाड़ी चालक को, और पुलिस तो लगता है इस मामले में हाथ ही नहीं डालना चाहती। गाड़ी सीज करने और मुकदमा दर्ज करने की बात तो सामने आई है, लेकिन आगे क्या होता है ये देखना होगा। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।